प्रदेश के पहले इलेक्ट्रिक बसों के लिए डीपू का निर्मान किया जाएगा जिसके लिए HRTC निगम ने 24 कनाल भूमिकार चेन भी कर लिया है जानकारी के मताबिक नदोन में बनाया जा रहा बस डीपू पूरी तरह इलेक्ट्रिक डीपू होगा जिसमें केवल इलेक्ट्रिक बसे ही खड़ी की जाएंगी मुख्य मंतरी सुखविंदर सिंग सुखू सरकार द्वारा इलेक्ट्रिक वहनों को चलाने के लिए अधिक बड़ावा दिया जा रहा है प्रदेश में इलेक्ट्रिक वहन चलाने से जहां HRTC को इंदन की बचत होगी और साथ ही HRTC निगम में मुनाफ़ा भी दर्श किया जाएगा वही HRTC हमीरपूर के DDM विवेक लखनपाल का कहना है कि मुख्य मंतरी सुखविंदर सिंग सुखू ने नदोन के लिए पहले इलेक्ट्रिक डिपू बनाने की सोगा दी है जो की अधुनिक बस डिपू होगा HRTC निगम दोरे इलेक्ट्रिक बस डिपू बनाने के लिए भूमी का चेन कर लिया गया है 24 कनाल भूमी में इलेक्ट्रिक डिपू बनेगा और अन्य विवागों से डिपू के लिए बनाने के लिए NOC HRTC को मिल चुकी है जल्द ही एलेक्टिक बसों का डिपू बनाने के लिए प्रस्ताव फाइनाइस सचीफ के पास भेज दिया गया है उन्होंने कहा कि ये बस डिपू अन्य बस डिपू की तरह नहीं होगा बलकि पूरी तरह से एलेक्टिक डिपू होगा जितने भी डिपार्ट्मेंट्स इंबॉल्व होते हैं उनकी लगबग सभी के अमरे पास आ चुकी है जो कि हमने डिसी ओफिस में जमा करा दी है तो ये केस जो है सेक्टर एबनिव के पास जा रहा है वहां से होके जल्दी किया जाएगा और फिर रेट्ममेरे नाम ये हो जाएगी सासाथ में मैं यह नहीं बताना चाहरा हूँ कि यह जो आदी के डिप कुछ मोंगे उनकी तरह नहीं होगा वह फुली लेक्रिकल डिप कुछ ओगा और इसमें जितने हुँबश्य होगी सारी लेक्रिकल होगी और विडियो अच्छी लगी हो तो शेर ज़रूर करें वोशन जोलर्ज अनमोल रिष्टों के लिए